नमस्कार मित्रों प्रस्तो थै देव की नंदन खत्रिक्रत उपन्यास चंद्रकांता संतती खंड तीन ग्यारमा भाग बयान दो कि सूरी और कामनी के गायब हो जाने का तारा को बड़ा रंज हुआ यहां तक कि उसने अपनी जान की कुछ भी परवाह ना की और तिलिस्मी नेजा हाथ में लिये हुए बेधरा को सुरंग में घुश गई यह वही तिलिस्मी नेजा था जो कमलनी ने उसे दिया था और जिस पर तारा को बहुत भरूसा था आज के पहले तारा को इस सुरंग के अंदर जाने का अवसर नहीं पड़ा था इसलिए वह नहीं जानती कि यहां सुरंग कैसी है अस्तु उसने तिलिस्मी नेजे का कबजा दबाया उसमें से बिजली की तरह चमक पैदा हुई और उसी रोसनी में तारा ने दरवाजे के अंदर कदम रखा दो ही कदम जाने के बाद नीचे उतरने के लिए कई सीड़ियां दिखाई दी और जब तारा नीचे उतर गई तो सीधी सुरंग मिली तारा बड़ी तेजी के स साथ बलकि यों कहना चाहिए कि दवड़ती ही उस सुरंग में रवाना हुई और जब वह थोड़ी दूर चली गई तो उसे कई आदमी दिखाई पड़े जो आगे की तरफ जा रही थे मगर अपने पीछे तिलिसमी नेजे की अद्भुत चमक देखकर रुक गई थे और ता दूर जाने ना पाई थे जब तिलिसमी नेजा लिये हुए तारा लाउट आई थी इसके अत्रिक किसूरी और कामनी को जबरजस्टी घसीटते लिये जा रहे थे इसलिए तेज भी नहीं चल सकते थे यही सबब था कि तारा ने बहुत जल्द उन्हें जा पकड़ा उन लोगों ने दूर से तारा को देखा तो एक दफे उनकी यह एक्षा हुई कि तारा को भी पकड़ लेना चाहिए परन्तु नेजी की अद्वुत करा मात ने उनका दिल तोड़ दिया और चमक से उनकी आखें ऐसी बेकार हुई कि भागने का भी उद्योग ना कर सके बात की बात में तारा उन लोगों के पास जा पहुची जो गिंती में चार थे यदि तारा के हाथ में तिलिस्मी नेजा ना होता तो वे लोग उसे भी अवस्थ पकड़ लीते मगर यहां तो मामला ही और था नेजे की चमक से लाचार होकर वेश्वयम दोनों हाथों से अपनी अप कर बात की बात में बिहोस हो गए अब तारा ने नेजे का मुठ़ा ढीला किया उसकी चमक बंद हो गई और उस समय किसूरी और कामनी ने आखें खूल कर तारा को देखा किसूरी और कामनी का हाथ रसी से बंधा हुआ था जिसे तारा ने तुरंद खूल दिया किसूरी और का कोड़ी दूर तक आगे बढ़कर देखती हूँ कि क्या हाल है अगर कोई दुस्मन ना मिला तो भी सुरंग के दूसरे किनारे पर पहुँच कर दर्वाजा बंद कर देना आवस्चक है मुझे निश्चा है कि बाहरी दुस्मन इस दर्वाजे को नहीं खोल सकते मगर भी उचित होगा कि यहां से लौट चलो और सुरंग तथा तहिखाने का मजबूत दर्वाजा बंद करके चुपचाब बैठो फिर जो हीश्वर करेगा देखा जाएगा तारा कुछ सोचकर बहतर होगा कि तुम दोनों चली जाओ और सुरंग तथा तहिखाने का दर्वाज मचावेंगे और मुझे कमलनी के आगे सरमेंदगी उठानी पड़ेगी यह तो कहो ईश्वर ने बड़ी किरपा की कि तुम दोनों बहिन से ग्रह मिल गई नहीं तो अनर्थ हो ही चुका था और मैं कमलनी को मोह दिखाने लायक नहीं रही थी अब जब तक कैदियों का पता लगा लूँगी मेरत जी ठकाने ना होगा कामनी बहिन तुम यह क्या कह रही हो जरा सोचो तो सही कि इतने दुसमनों में तुम्हारा अकेले जाना उचित होगा और क्या इस बात को हम लोग मान लेंगे तारा तिलिसमी नेजे की तरफ इसारा करके यह एक ऐसी चीज मेरे प फिर भी मैं कहती हूँ कि इस नेजे का असल हाल तुम्हें मालूम नहीं है इसी से मुझे रोकती हो किसूरी बेसक इस नेजे की करामात मैं देख चुकी हूँ और यह निसंदे एक अनूठी चीज है मगर फिर भी मैं तुमको अकेले न जाने दूँगी अगर जित करूगी तो हम दोनों भी तुम्हारे साथ चलेंगी तारा ने बहुत कुछ समझाया और जूर मारा मगर किसूरी और कामनी ने एक न मानी और तारा को मजबूर होकर उन दोनों की बात माननी पड़ी अंतमेह निश्य हुआ कि सुरंग के किनारे पर चल कर उसका दरवाजा बंद कर द किसूरी कामनी और तारा कैदियों को घसीटते हुई ले गई और आधे घंटे में सुरंग के दूसरे मोहाने पर पहुची यह मोहाना पहाडी के एक खोई से सम्मंद रखता था और वहां लोहे का छोटा सा दरवाजा लगा हुआ था जो इस समय खुला था तारा ने कैदिय नेजे और खंजर का पूरा पूरा हाल किसूरी और कामनी को समझा जा ताहिकाने में पहुचकर सुरंग का दूसरा दरवाजा बंद किया गया और फिर उपर पहुचकर तारा ने ताहिकाने का दरवाजा भी बंद करके ताला लगा दिया इधर तालाप का जल तेजी के साथ जल कम रहता है इसलिए बनिस्बत उपरी हिस्से के तालाब के निचले हिस्से का जल किरमसह तेजी के साथ कम होता गया यहां तक कि जब तारा सोरंग और तहिखाने से निकल कर मकान की छट पर पहुंची तो उसने तालाब को सूखा हुआ पाया मकान के चारो तरब घूमने वाले लोहे के चक्र तेजी के साथ घूम रहे थे और दुश्मन लोग यह सूच कर कि उन चक्रों की बदवलत मकान तक पहुंचना बहुत कठिन है बलकि असंभाव है उन चक्रों को ताजुब के साथ देख और उनको रूखने के तरकीब सूच र जो दुश्मनों पर तोप के गोले बरसाने के लिए बने हुए थे इस समय रात दो घंटे से ज्यादा जा चुकी थी मगर पहर ही भरतक दर्सन देकर अस्त हुजाने वाले चंद्रमा की रूसनी दुश्मनों की किसी कारवाई को अंधेरे के परदे में छिपी रहने नहीं देती थी दुश्मनों ने जब देखा कि चक्रों के सबब से मकान तक पहुचना संभाव है तो उन्होंने उद्योग का एक मजीदार ढंग निकाला जिसे देख तारा किसूरी और कामनी के दिल में खाव पैदा हुआ अर्थात दुश्मनों ने तालाब को मिट्टी से जाने के कारण वे रुख भी जाते मगर इस काम के लिए दुश्मनों को मामूली से बहुत ज्यादा समय नष्ट करना पड़ा क्योंकि उन लोगों के पास जमीन खोदने के लिए फावड़ा या कुदाली की किस्म का कोई आउजाल ना था खंजर तलवार और नेजों हिसे लोग जो कुछ कर सकती थे करने लगे दुस्मनों के इस उद्द्योग को देखकर तारा का कलेजा दहल गया और उसने अफसोस के साथ किसुरी की तरब देखके कहा तारा अहो अब इस उद्द्योग का क्या जवाब दिया जाए किसुरी याद्यपी बहे लोग एक दिन में तालाब नहीं पाड़ सकते मगर हम लोगों के बचाओ के लिए अब कोई तरकीब सोचनी चाहिए क्योंकि तालाब पड़ जाने पर ये चारों चक्र जमीन के अंदर हो जाएंगे और उस समय इस मकान में दुस्मनों का घुसाना कुछ कठिन ना होगा। कामनी उस सुरंग की राय भाग जाने के सिवाए हम लोग और कुछ भी नहीं कर सकेंगे। तारा क्या दुस्मन लोग सुरंग के उस मुहाने को सूना छोड़ देंगे जिसका पूरा पूरा हाल उन लोगों को मालूम हो चुका है। कामनी इसकी आसा भी नहीं हो सकती। बेशक भागना मुश्किल हो जाएगा। खैर जो कुछ होगा देखा जाएगा। इस समय तो मैं यही मुनासिफ समझती हूँ कि तीर मार कर दुस्मनों की गिंती कम करनी चाहिए। वे लोग हम लोगों पर कोई हरबा नहीं चला सकते। तारा हाँ इस समय तो यही करना मुनासिफ होगा। इसके बाद जो राय होगी किया जाएगा। मगर बहिन मैं फिर भी कहती हूँ कि तुम मुझे तिलिस्वी नेजा हाथ में लेकर सुरंग की राह से निकल जाने दो। फिर देखो तो सही कि मैं अकेली इतनी दुस्मनों को क्यों कर बात की बात में मार गिराती हूँ। तुम्हें इस नेजे का हाल पूरा-पूरा मालुम हो ही चुका है। अतेओ उस पर भरूसा करके तुम्हें उचित है कि मुझे न रुको। मैं नहीं चाहती कि आहताला पढ़ जाए और फिर सभाई कराने के लिए तकलीफ उठ पढ़े। कामनी तुम्हारा कहना ठीक है। इस नेजे की जहां तक तारीफ की जाए कम है। और तुम उन सभी को जहन्नु में पहुचा सकोगी जो दुस्मनी की नियत से तुम्हारे पास आएंगे। मगर उनका तुम क्या बिगाड सकोगी जो दूर ही से तुम्हें तीर का निसाना बनावेंगे। तारा कुछ सोच कर बेसक यह एक ऐसी बात तुमने कही जिस पर विचार करना चाहिए। अच्छा खुब याद आया। इस मकान में फावलात का एक ऐसा कवच है जो बदन पर ठीक आ सकता है। मैं उसे पहन कर जाओंगी और तीर की चोड से बेफिक रहोंगी। या द्यपी इस पर भी तुम कह सकती हो कि आँख नाक कान मोह इत्यादी किस किस जगह की तुम हिपाज़त कर सकती हो। मगर इसके साथ ही या बात भी सोचना चाहिए कि अगर ताला पाट कर दुसमन यहां घुसावेंगे और हम लोगों को पकड़ लेंगे तो क किसोरी जब ऐसा ही है और तुम प्रान देने के लिए मुस्ताइद होकर जाती ही हो तो हम दोनों को क्यों छोड़े जाती हो क्या इसलिए कि तुम्हारे बाद हम लोगों की दुर्दसा और बेज़ जती हो। इस विशा में किसोरी कामनी और तारा में देर तक हुज़त और बहस होती रही। अंत में यही निश्चे हुआ कि सूरत बदलने और कबच पहनने के बाद हाथ में तिलिसमी नेज़ा लेकर तारा सुरंग की राह से जाए और दुस्मनों का मुकाबला करे कि सूरी और कामनी दोनों में से एक या दोनों तारा के साथ सुरंग में जाएं औ जब तारा सुरंग के बाहर हुजाए तो हर एक दरवाजे को बंद करती हुई लौट आवे। इसके बाद दुस्मनों के भाग जाने पर मकान में तारा का लौट आना कोई मुश्किल ना होगा। यह बात ताइप आई गई और तीनों नौजवान औरतें जिनमें आपस में बहिनों से भी बढ़कर महबत हो गई थी। छट के नीचे उतराई और कोठरी में चली गई। तारा ने आयारी के मसाले से अपने को रंगा और अपनी ऐसी भ्यानक सूरत बनाई कि देखने वाला कैसी ही जीवट कक्यों ना हो मगर एक दफे तो अवस से ही डर जाए। इसक सुरंग का दरवाजा खूल कर तीनों महबूली बहने सुरंग में दाखिल हो गई। ये तीनों 20-25 कदम से ज्यादा ना गई होंगी कि पीछे की तरफ से एका एक दरवाजा बंद कर लेने की आवाज आई। जिसे सुनते ही तीनों चौपड़ी और खड़ी हो गई। तारा पीछे की तरफ लवटी और जब सुरंग के दरवाजे के पास आई तो दरवाजा बंद पाया। खट खटाया धका दिया जोर किया मगर दरवाजा ना खुला। इस समय इन तीनों अवलाओं के दिल की क्या हालत हुई होगी सो हमारे बुद्धिमान पाठक स्यम सोच सकते है कामनी ने घबरा कर तारा से कहा तुम्हारा कहना ठीक है बेसक हमारा दुस्मन हमारे घर ही में है किसूरी चाहे कोई हमारा नौकर हमारा दुस्मन हो या दुस्मन का कोई अयार हमारे नौकर की सूरत में यहां आकर टिका हो। तारा अब सक दूर हो गया और निश्चे हो गय कि कैदियों को इसी कमबक्त ने निकाल दिया मैं ताजूब में थी कि यह दर्वाजा जो दूसरी तरफ से किसी तरह नहीं खुल सकता क्यों कर खुला और कैदी लोग क्यों कर निकल गए मगर अब जो कुछ असल बात थी जाहिर हो गई अब उस सैतान ने चाहे वह कोई भी हो इसलिए यह दर्वाजा बंद कर दिया कि हम लोग पनह लोट कर घर में ना आपावें अफसोस बड़ा ही धोखा हुआ कि इतने पर भी हम लोग उससे बेफिक्र रहे और इस समय भी भाच्छिप कर हम लोगों के साथ ही साथ काईद खाने में उत्रा मगर कुछ मालूम नहु कुछ रुक कर हमारे नावकरों और लौंडियों को क्या मालूम हो सकता है कि इस समय हम लोगों के साथ किस दुष्ट ने कैसा बरताव किया कामनी क्या इस तरफ इस दरवाजे को खूलने की कोई तर्कीम नहीं है तारा कोई नहीं कामनी और अगर दुसमनों ने सुरंग के काम में आवे मगर फिर भी दुसमन होस्यार हो तो हर तरह सुह मोहाना बंद कर सकता है उस दरवाजे के उपर मिट्टी पत्थर या चूने का धिर लगा सकता है इट पत्थर की जुडाई कर सकता है या उस खोल को भर के इट पत्थर से बंद कर सकता है किसूरी हाए अब हम बे मौत मारे गए, ताजुब नहीं कि इस बात का बंदोबस्त पहले ही से कर लिया गया हो कामनी बस अब हम लोगों को यहां जरा भी ना टक कर सुरंग के बाहर निकल चलना चाहिए सायत उधर का रास्ता भी बंद ना हुआ हो तारा कि सुरी और कामनी तेजी के साथ सुरंग के दूसरे मोहाने की तरव रवाना हुई और थोड़ी ही देर में वहाँ जा पहुची इस सुरंग में मकान की तरव जिस तरह की सीड़ियां बनी हुई थी उसी तरह की सीड़ियां सुरंग के दूसरी तरव भी थी जब तारा ने दर्वाजे की कुंडी खूली और उसे धक्का दे कर खोलना चाहा तो दर्वाजा ना खुला उस समय तारा हाई करके बैठ गई और बोली बहिन बस जो कुछ हम लोगों को सक था वही हुआ इस समय दुस्मनों की बन पड़ी और हम लोग बेमाउत मारे गए यह दर्वाजा भीतर की तरब हटता हुता तो खुल जाता और हमें मालूम हो जाता कि आगे रास्ता किस चीज से बंद किया गया है इंट पत्थर और चूने से या खाली मिट्टी से और हम लोग इस तिलिस्मी नेजे से उसमें रास्ता बनाकर निकल जाने का उद्योग करते क्योंकि यह नेजा हर एक जीज में घुश जाने की ताकत रखता है मगर अफसोस तो यह है कि यह लोहे का मजबूत दर्वाजा खुलने के समय बाहर की तरफ खुलता है यह भी कारीगर की भूल है भूलों का मज़ा समय पढ़ने पर ही मालूम होता है अब मुझे मालूम हुआ कि मकान बनाने वाले को दर्वाजे की अवस्था पर विसेज ध्यान देना चाहिए कोई दर्वाजा ऐसा ना बनाना चाहिए जो खुलते समय बाहर की तरफ खुलता हो जिसे बाहर वाला मामूली ताउर पर मिट्टी का धेर लगा कर भी बंद कर सकता है हाई अब मैं क्या करूँ मुझे अपने मरने का तो कोई भी रंज नहीं है अगर रंज है तो केवाल इतना ही कि तुम दोनों को कमलनी ने हिफाज़त में रखने के लिए मेरे पास भेजा और मेरी बदोलत तुम्हे यह दिन देखना नसीब हुआ मामूली ताउर पर जैसा कि अक्सर मौका पढ़ने पर लोग कह दिया करते हैं इस समय किसुरी और कामनी यह बात तारा को कह सकते थी कि बहन हम लोग तो तुम्हें मना करते थे कि सुरंग की राह से बाहर मत जाओ मगर तुमने ना माना अगर मान जाती तो यहाँ दुख भूगना क्यों नसीब होता मगर नहीं बेचारी की सूरी और कामनी बड़ी ही नेक दिल थी वे जानती थी कि जो होना था सो तो हो चुका अब ऐसी बात कहकर तारा का दिल दुखाना नादानी है और इससे कोई फायदा नहीं तारा ने जो कुछ किया उसे भला ही समझ के किया मगर जब ईस्वर की भी ऐसी मरची हो तो क्या किया जाए इस सुरंग के दोनों तरफ की दिवार बहुत ही मजबूत थी और उस पर भावलादी मोटी चादर चढ़ी हुई थी यद्दपी तिलिस्मी नेजा उस भावलादी मोटी चादर में भी घुश सकता था मगर इसमें कोई फाइदा ना था तिलिस्मी नेजा ऐसे स्थान से सुरंग खूद कर रास्ता बनाने का काम नहीं दे सकता था तिस पर भी तारा ने उद्योग में कोई बात उठा ना रखी मगर नतीजा कुछ भी न निकला